अभी हमने डिस्कस किया था कि मैग्नेटिक फील्ड में यदि किसी वायर को रख देते हैं, वो भी करंट कैरिंग वायर, तो उस पर एक फोर्स एक्ट करता है और उसको हम फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल से उस फोर्स के डायरेक्शन को निकाल सकते हैं और उसकी वैल्यू जो फोर्स एक्ट करता है उसकी value B I L sine theta होती है। फिर हमने देखा कि यदि कोई चार्ज पार्टिकल को रखते हैं तो फर्स्ट अपन ने देखा था कि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर यदि हम किसी वायर को रखते हैं और मैग्नेटिक फील्ड और वायर जो करंट फ्लो हो रहा है वायर में वो यदि एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं तो यहाँ पर एक फोर्स एक्ट होता है और उसकी value B I L sine theta के इक्वल होती है। सेकेंड बार अपन ने पढ़ा कि यदि किसी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर एक चार्ज पार्टिकल रख देते हैं और वो चार्ज पार्टिकल को we velocity से मूव कराते हैं तो उस पर भी एक फोर्स एक्ट करता है और उस फोर्स की value B Q V sine theta होती है। यानी बी तो सेम है, करंट की जगह पर क्यू आ गया और लेंथ की जगह पे वेलोसिटी आ गई, ये फोर्स लगता है। अब हम बात कर रहे हैं कि यदि मैग्नेटिक फील्ड तो है ही, मैग्नेटिक फील्ड है तो एन एस लगा देंगे, मैग्नेटिक फील्ड तो है ही, बट इस मैग्नेटिक फील्ड में हम एक कॉइल रख रहे हैं, ए बी सी डी एक कॉइल रख रहे हैं, इस कॉइल में करंट फ्लो कर रहे हैं। अब इस ए बी सी डी एक कॉइल है, इसमें हमने करंट फ्लो की और इसको मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रख दिया, ये मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन है। अब ये मैग्नेटिक फील्ड यदि इस डायरेक्शन में रख दी तो इस पर भी क्या फोर्स लगेगा, क्योंकि वायर में फोर्स लग रहा है, चार्ज में फोर्स लग रहा है, तो क्या इस current carrying wire, current carrying coil के अंदर भी फोर्स लगेगा, ये हमको पढ़ना। और यदि फोर्स लग रहा है तो ये फोर्स का वैल्यू कितनी है, मैग्नीट्यूड कितना है। जैसे यहाँ पर हमको B I L sine theta मिल रहा है, B Q V sine theta मिल रहा है, तो इसके अंदर कितना फोर्स मिलेगा ये देखेंगे। और यदि फोर्स मिल रहा है तो उसका डायरेक्शन हम किस रूल से निकालेंगे। तो यहाँ पर करंट जो फ्लो हो रही है वो हम देखें, यहाँ पॉजिटिव है तो इससे करंट निकलेगी, ये इस प्रकार से कॉइल में जाएगी, तो ए से बी की ओर जाएगी करंट और बी से सी की ओर करंट जाएगी, अगेन सी से डी की ओर करंट जाएगी एंड then फिर ये वापस रिटर्न हो जाएगी। ये की है। हम इस तरह से करंट डायरेक्ट जो है करंट को फ्लो कर रहे हैं। अब हमको ये पता है, इसको यदि हम फोर पार्ट में डिवाइड कर दें, देखो एक ये वायर है ए बी वायर, तो ये देखो जैसे ये वायर है वैसे ये भी वायर हो जाएगी ए बी वायर, और बी सी एक वायर है, सी डी एक वायर है और डी ए एक वायर है। तो यहाँ पे चार वायर को अपन ने मोड़ कर एक कॉइल बनाई है। हम अलग अलग पार्ट की बात करते हैं। पहले हम देखते हैं कि ए से बी तक यदि जाते हैं तो कितना यहाँ पर करंट यदि I current flow हो रहा है तो कितना फोर्स लगेगा? तो हमको पता है कि ए बी जो ए बी जो वो है वायर है ए बी सेगमेंट के अंदर ए बी वायर सेगमेंट के अंदर जो करंट फो आई फ्लो हो रही है तो उस पर जो फोर्स लगेगा वो लगेगा B I L sine theta. B C में क्या, और इसका डायरेक्शन क्या होगा? इसका डायरेक्शन हम लेफ़्ट हैंड रूल से निकाल सकते हैं। बी सी में क्या होगा? बी सी में यदि हम बात करें तो देखो बी सी के अंदर करंट का डायरेक्शन और मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन दोनों ही सेम डायरेक्शन में है, इसलिए बी सी पर जो फोर्स लगेगा वो ज़ीरो लगेगा क्योंकि दोनों का सेम डायरेक्शन है, है ना। अपन पढ़ चुके हैं कि यदि डायरेक्शन सेम होता है तो फोर्स नहीं लगता है। थर्ड सी डी में देखें तो देखो ए बी में करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है और सी डी में करंट इस डायरेक्शन में जा रहा है, मतलब एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में जा रहा है। तो फोर्स की value C D wire wire segment में वैल्यू तो उतनी ही पुट होगी B I L sine theta, लेकिन डायरेक्शन जो होगा वो चेंज हो जाएगा। यदि ये डायरेक्शन अपवर्ड डायरेक्शन में जा रहा है तो ये डाउनवर्ड डायरेक्शन में जाएगा। अगेन हम डी ए की बात करें तो डी ए जो वायर है उसमें अगेन कर फोर्स जो होगा वो ज़ीरो होगा। क्यों होगा? क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड और करंट दोनों एक दूसरे के एंटी पैरेलल है। इस डायरेक्शन मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, करंट इस डायरेक्शन में जा रही है, इसलिए ये कैसे हो गया, एंटी पैरेलल है। मतलब theta is equal to one eighty degree बन रहा है, तो यहाँ पर भी कोई फोर्स एक्ट नहीं होगा। तो फोर्स जो एक्ट हो रहा है वो सिर्फ ए बी और सी डी में हो रहा है। अब ए बी में फोर्स कितना एक्ट हो रहा है, तो यदि हम लेफ्ट हैंड रूल लगाएँ यहाँ पर तो ये देख आप लोग देख रहे होंगे, ये मैं ये इस प्रकार से अपन ने उल्टा कर दिया, ये देखिए, तो ये देखिए आप मैग्नेटिक फील्ड इस डायरेक्शन में जा रहा है, करंट ऊपर की ओर जा रही है, तो फोर्स जो होगा वो नीचे की ओर लगेगा। मीन्स ए बी जो वायर है, ए बी यदि ये कोई कॉइल है तो ये ए बी जो पार्ट है वो नीचे की ओर टर्न हो जाएगा, तो ये नीचे की ओर एक फोर्स लगेगा इसमें, ये ए बी जो पार्ट है वो नीचे की ओर जाएगा। सी डी जो है, यदि हम सी डी की बात करें तो देखो सी डी में तो अपन आराम से निकाल सकते हैं, ये मैग्नेटिक फील्ड है, ये करंट का डायरेक्शन है, तो ये फोर्स जो है वो ऊपर की ओर लग रहा है, तो यहाँ पे एक फोर्स ऊपर की ओर लगेगा। तो ये कॉइल में यदि हम इस कॉइल में मान लो बात करें तो ए बी ये है और सी डी ये है, तो ए बी जो है वो नीचे की ओर जाएगा और ए सी डी जो है वो ऊपर की ओर जाएगा। तो ये क्या करेगा, इस कॉइल में दो फोर्स लगने लग जाएंगे, एक नीचे की ओर और एक ऊपर की ओर। तो यहाँ कहलाएगा कपल ऑफ फोर्स, इसको हम कहते हैं कपल ऑफ फोर्स। हमने फोर्स का direction Fleming left hand rule से ही निकाला है। तो यहाँ पर ए बी और सी डी यदि हम अलग से बना लें इसको सी डी, तो ए बी जो है वो नीचे की ओर जाएगा और ए सी सी डी जो है वो ऊपर की ओर आएगा, तो ये जो है पलट जाएगी। मीन्स क्या होगा, ये घूमने लग जाएगी। तो एक कपल ऑफ, क्योंकि दो फोर्स लग रहा है तो इसको हम बोलेंगे कपल ऑफ फोर्स, और इस कपल ऑफ फोर्स को बोलते हैं टॉर्क। मीन्स यहाँ पर एक फोर्स नहीं लगेगा, दो फोर्स लगेंगे, एक ए बी सेगमेंट में और दूसरा सी डी सेगमेंट में, और ये कॉइल को घुमा देगा। तो यहाँ पर कॉइल जो है वो घूमने लग जाएगी। नेक्स्ट टाइम क्या होगा, ये सी डी जो है वो लेफ्ट साइड आ जाएगा और ए बी जो है वो राइट साइड चला जाएगा। करंट का डायरेक्शन सेम होगा, जिस जैसे ये करंट का डायरेक्शन ये एस, ये यहाँ पे सीधे जाएगा, तो ये इससे जुड़ जाएगा इस तरह से। तो यहाँ पर फिर अगेन एक फोर्स लगेगा, वो फोर्स का डायरेक्शन वैसे ही होगा, ये नीचे की ओर सी डी पोर्शन नीचे की ओर, ए बी पोर्शन ऊपर की ओर। तो इस तरह से ये जो कॉइल है वो घूमने लग जाएगी और यही इलेक्ट्रिक मोटर का प्रिंसिपल है। इसी बेस पर इलेक्ट्रिक मोटर बनता है। अब अगेन अब बात आई कि यदि यहाँ पे दो फोर्स लग रहे हैं तो कपल ऑफ फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, जिसको हम टॉर्क कहते हैं। टॉर्क को हम टाउ, इसको टाउ बोलते हैं, ये टाउ से शो करते हैं। और फोर्स, इसकी वैल्यू होती है कपल ऑफ फोर्स की कि कोई भी एक फोर्स और उनके बीच की डिस्टेंस। तो देखो ये दो फोर्स जो लग रहे हैं, ये दो फोर्स के बीच की डिस्टेंस कितनी है, बी सी। लेट कि जो हमने कॉइल ली है उसकी लेंथ एल है और उसकी जो ब्रेड्थ है वो यदि बी है, स्मॉल बी, तो हम लिख सकते हैं tau is equal to F की वैल्यू कितनी है, B I L sine theta into B C की वैल्यू हो जाएगी बी। हम लिख सकते हैं, ये देखो कैपिटल बी जो है वो मैग्नेटिक फील्ड है और ये स्मॉल बी जो है वो डिस्टेंस बिटवीन टू वायर्स है, है ना, ये या कह सकते हैं कि विड्थ ऑफ कॉइल है। तो यहाँ पे हम एल इंटू बी इसको हम एक साथ कर लेते हैं, एल और बी को मल्टीप्लाई कर लेते हैं और साइन थीटा। तो देखो ये एल क्या है लेंथ और बी क्या है width, length into width is equal to area. So यहाँ पे आ जाएगा B I A sine theta. Means किसी भी का करंट कैरिंग कॉइल के को यदि मैग्नेटिक फील्ड के अंदर रखते हैं तो वहाँ पर एक टॉर्क लगता है और ये torque means couple of force लगता है और उसकी value B I A sine theta होती है। अब यदि हमको इसको और मोटर बनाना है तो हम क्या करते हैं, एक कॉइल नहीं लेते हैं, इसमें हम बहुत सारी कॉइलों को वाउंड कर देते हैं। तो एक कोर लेते हैं, एक कॉपर का बना हुआ एक मटेरियल लेते हैं और उसके ऊपर एक फ्रेम बना देते हैं कॉइल को लपेटने के लिए। ये तुम लोग ने कभी मोटर खुली हुई देखी होगी तो या न किसी शॉप में जाके पूछना कि मोटर को खोल के दिखाओ मुझे इलेक्ट्रिक शॉप में तो तुमको दिख जाएगा। तो वो मोटर के अंदर एक फ्रेम होता है और उस फ्रेम के ऊपर ये एक जो हमने कॉइल बनाई है ना, उसकी जगह बहुत सारी कॉइल बना देते हैं, बहुत सारी कॉइल लपेट देते हैं इसके ऊपर बाउंड करके। तो ये जब कॉइल लपेटते हैं तो ये इसमें नंबर ऑफ़ टर्न्स लेट जो वाउंड कर रहे हैं वो एन है। तो यहाँ पर इसके ज़्यादा वायर्स होने के कारण से, वाउंड होने के कारण से टाउ की वैल्यू और अधिक बढ़ जाती है और वो हो जाती है एन टाइम्स बढ़ जाती है। तो N B I A sine theta, तो ये टॉर्क हमको मिलता है मोटर के अंदर। तो मोटर बनाते वक्त एक कॉइल ना लेके बहुत सारी कॉइलों को उसके ऊपर लपेट देते हैं, वाउंड कर देते हैं और उससे हमारी कॉइल जो बनती है उसमें नंबर ऑफ वायर्स जो वाउंड की गई हैं वो एन रहती हैं। एक बार घुमाया तो वन, दो बार वाउंड कर दिया तो two, number of coils two हो जाएँगी, फिर एक बार और वाउंड कर दिया तो थ्री हो जाएँगी। तो इस तरह से नम, जितनी बार भी हम इसको वाउंड करते जाते हैं वो नंबर ऑफ़ टर्न्स होते हैं। तो इस तरह से यहाँ पर हमको ये समझ में आ गया कि यदि हमको टॉर्क ज़्यादा चाहिए तो या तो नंबर ऑफ़ टर्न्स बढ़ा दें, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रॉन्ग कर दें, करंट की वैल्यू बढ़ा दें, एरिया बढ़ा दें और एंगल जो है वो 90 डिग्री रखें। यदि हम ये सब कर देते हैं तो हमको टॉर्क जो है वो बहुत अधिक मिल जाता है। और यही मोटर, जो मोटर अपने किस किस में लगी होती है, फ़ैन में लगी होती है, मिक्सर ग्राइंडर में लगी होती है, टुल्लू पंप में लगी होती है, ये जितनी भी अपन मोटर यूज़ करते हैं है ना, वो सभी इलेक्ट्रिक मोटर होती हैं। यह इलेक्ट्रिक मोटर टू टाइप की होती है, एक अल्टरनेटिव करंट से चलती है, दूसरी डायरेक्ट करंट से चलती है। तुम्हारे घरों में जो लाइट आती है वो अल्टरनेटिव करंट होती है, जो हम बैटरी से या सेल से करंट लेते हैं वो डायरेक्ट करंट होती है। तो तुम लोग के कोर्स में डायरेक्ट करंट का मोटर है, डीसी मोटर है, एसी मोटर नहीं है। तो हम नेक्स्ट अभी पढ़ेंगे डीसी मोटर का कंस्ट्रक्शन।